नमस्कार मेरे सारे मसीह प्रिय भाई बहनों को और आप सभी को प्रभु की उपस्थिति में स्वागत है। जिस प्रकार से हम prakashit vakya को लेकर आगे बढ़ रहे थे, उसी प्रकार से हम फिर से देखेंगे। आज हम फिर से आगे बढ़ेंगे। जिस प्रकार से मैंने पहले कहा था कि इस संसार में मसीह विरोधी जब शुरू होगा उस समय किस प्रकार के लोग इस संसार में रहेगा बोले तो मैंने पहले आपसे कहा था और फिर से मैं कहना चाहूँगा कि जो यीशु मसीह को सुनते हुए भी, जो यीशु मसीह को जानते हुए भी जो विश्वास नहीं करते उसके ऊपर वह लोग रहेंगे। और दूसरे नंबर में जो है यीशु का आगमन के समय जो लोग पीछे हटे रहेंगे, मसीह मसीह लोग भी होने दो, वो लोग जो पीछे हटे हुए रहेंगे वो लोग इस संसार में रहेंगे। तो वो उसके ऊपर जो परमेश्वर जो इक्कीस विपत्तियाँ को भेजने वाले हैं उसे हम आगे एक एक करते करते हम आगे बढ़ेंगे। मैंने पहले ही कहा था कि prakashit vakya का हम जितने दिन, जितने भी दिन हो सके हम इसे मनन करेंगे, इसे हम समझने की कोशिश करेंगे और एक दूसरे को समझाते रहेंगे। तो आइए हम आज फिर से आगे बढ़ेंगे। आज इस विषय में हम बात करेंगे, प्रभु यीशु मसीह जब पहला मोहर को खोला तब क्या हुआ इस संसार में, बस उसके विषय में हम एक मोहर के विषय में हम आज बातचीत करेंगे। आज हम समझने के लिए कोशिश करेंगे। आप भी ध्यान से सुनिएगा, समझिए, समझकर एक दूसरे को समझाने के लिए कोशिश कीजिए, क्योंकि परमेश्वर का वचन जो है वो हमें बढ़ाते रहना है, आगे बढ़ाते रहना है। तो इस कारण आइए हम ये जो मोहर, पहला मोहर के बारे में हम वचन में से पढ़ेंगे। सबसे पहले prakashit vakya का छह अध्याय एक पद और दो पद को हम पढ़ेंगे। prakashit vakya एक और दो पद को हम मनन करेंगे। आइए मनन करते हैं prakashit vakya छह अध्याय एक दो पद को। फिर मैंने देखा कि मेमने ने उन सात मोहरों में से एक को खोला और उन चारों प्राणियों में से एक का गर्जन का सा शब्द सुना। आ, मैंने दृष्टि की और देखो एक सफेद घोड़ा है और उसका सवार धनुष लिए हुए है और उसे मुकुट, एक मुकुट दिया गया और वो जय करता हुआ निकला कि और भी जय प्राप्त करे। यहाँ पे हम देखते हैं ये स्वर्ग के बारे में लिखा है, परमेश्वर के स्वर्ग के बारे में। जब पहले, पहले मोहर जब खोला तो हम, हमारे मन में एक इच्छा भी होगा स्वर्ग में कौन कौन सा है, स्वर्ग में कैसा है, स्वर्ग में कैसे है। तो जितने भी हो सके हम बातें करेंगे। देखिए स्वर्ग में जो है कौन कौन है बोले तो पहला नंबर में हम देखते हैं अभी स्वर्ग में कौन कौन है बोले तो चार प्राणी। जब मैंने अभी पढ़ा जो चार प्राणियों में से एक ने गर्जन करके कहा यूहन्ना को कि यूहन्ना आ। चार प्राणी हैं। दो नंबर में देखिए चौबीस प्राचीन, तीन नंबर में करोड़ों स्वर्गदूत हैं स्वर्ग में, चार नंबर में पिता पुत्र पवित्र आत्मा और परमेश्वर का सिंहासन है, परमेश्वर का मंदिर है। तो आज भी हम जो देखने जा रहे हैं, जो प्रभु यीशु मसीह जो पहला मोहर को जब खोला तब क्या हुआ, वचन में स्पष्ट रूप से लिखा है। जो मेमने कहे के यहाँ पे कहा, कहा गया कि मेमना का इस्तेमाल, शब्दों का इस्तेमाल किया है। मेमना किस पे दर्शाया जाता है बोले तो प्रभु यीशु मसीह के ऊपर मेमना दर्शाया जाता है। पुराने नियम में हम देखते हैं कि ओल्ड टेस्टामेंट में हम पाते हैं जिस जब जब पाप बढ़ते हैं तो याजक लोग बलि चढ़ाते हैं, किसी चीज़ का, किसी पशु का हो या फिर किसी चीज़ का हो, कबूतर का हो, जो भी हो, लहू से पवित्र, वो पवित्र लहू दर्शाया जाता है और वो लहू से इंसान का पाप क्षमा होते हैं। तो अभी हमें और डरने के कोई नहीं है, डरने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि प्रभु यीशु मसीह जो है ये संसार का पाप जो उठाए लेके गया है। प्रभु यीशु मसीह जो है पूरे पूरे लोगों को उद्धार दिया है, पूरे लोगों को पाप को उसके कलवरी क्रूस में, और जो कलवरी क्रूस में जो है अपने आप को बलिदान करके उसका पवित्र लहू से हम सब के पापों को क्षमा किया गया है। तो इसी कारण से हमें और डरने का नहीं है। मसीह लोगों, जो भी लोगों को हमें विश्वास करते हुए आगे बढ़ना चाहिए। तो मेमना जो दर्शाया है वो प्रभु यीशु मसीह के ऊपर दर्शाया है, इसके कि हम जानते हैं। अब देखिए मेमना, और यहाँ पे लिखा है कि मैंने दृष्टि की, यूहन्ना ने जब दृष्टि किया और देखो एक सफेद घोड़ा है, सफेद घोड़ा, सफेद घोड़ा जो है, सफेद रंग ये किस पे दर्शाया जाता है? सफेद रंग जो है वो शांति, शांति दर्शाया जाता है। शांति बोले तो हम जानते हैं कि सफेद रंग जो है वो शांति को दर्शाया जाता है। तो यानी कि हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह का जब मसीह जब विरोधी होगा इस पृथ्वी पर, तब जो मसीह विरोधी है वो शांति शांति कहते हुए, शांति शांति कहते हुए विजय पाएंगे इस संसार में। शांति शांति कहते हुए शुरू करेंगे उस विरोधी को। और देखो मैंने सफेद घोड़ा है और उसका सवार धनुष लिए हुए है। अब धनुष किस पे दर्शाता है? धनुष जो है हम जानते हैं लड़ाई में, युद्ध में इस्तेमाल करते हैं धनुष का, और जिसके हाथों में धनुष होते हैं वो विजय को प्राप्त करते हैं। जिसके हाथों में धनुष होते हैं वो विजय प्राप्त करते हैं। इस कारण ये जो धनुष जो है उसके हाथों में होगा, जो मसीह विरोधी है उसके हाथों में धनुष दिया जाएगा।
और उसे एक मुकुट दिया जाएगा। और उसे एक मुकुट दिया गया, मुकुट दिया गया बोले तो मुकुट किस, किसको दिया जाता है? जो जयी करते हैं, जो युद्ध में हो, जो भी हो, राजसी लेवल पे जो होते हैं, राज्य जो करते हैं, उसे मुकुट दिया जाता है। अब हम स्पष्ट रूप से यहाँ पे जान चुके हैं, पहला मोहर जब खोलेगा तब मसीह विरोधी के हाथों में क्या क्या दिया जाएगा। पहला नंबर जो है वो सफ़ेद, सफ़ेद रंग जो है वो शांति को दर्शाता है, यानी कि हम जानते हैं कि शांति शांति कह के इस संसार में उसका राज्य शुरू करेगा। दूसरा नंबर में जो है धनुष दिया जाएगा उसके हाथों में। धनुष किसको दिया जाता है? जो जय करता है वो धनुष, धनुष दिया जाता है उसके हाथों में। तीसरे नंबर में हम देखते हैं कि मुकुट दिया गया उसे फिर से, तो मुकुट जो है वो राज्य लेवल को सिर्फ मिलता है मुकुट जो है। तो इस कारण से देखिए मुकुट जो दिया गया है, यानी कि हम जान पाते हैं इसके दौरान, इस वचन के द्वारा कि <coughs> इस संसार में जो है जब मसीह विरोधी का शुरू होगा तब राज्य करेगा वो मसीह विरोधी जो है वो इस पृथ्वी पर राज्य करेगा। इस कारण उसे मुकुट दिया गया। और वो क्या कहेगा अंतिम यहाँ पे वचन में क्या लिखा है, और वो जय करता हुआ निकलेगा कि और भी जय प्राप्त करे। वो जय करता हुआ निकलेगा और भी जय प्राप्त करे। वो जीतते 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 विनर विनर होते ही जाएगा ताकि और भी जय को प्राप्त करे वो मसीही विरोधी। तो इसी प्रकार से देख मेरे प्रिय भाइयों, हम जानते पहला मोहर जब यहाँ पे खोला तो क्या क्या हुआ, और जब यूहन्ना ने देखा तो किस प्रकार से यूहन्ना को दर्शन मिला, और किस प्रकार से यूहन्ना ने देखा और किस प्रकार से मसीह विरोधी शुरू होने वाला है, तो हम जान, जानते हैं इस वचन के द्वारा। और जो अंतिम में जो वचन है फिर से मैं एक बार आपसे कहना चाहूँगा, और वो जय करता हुआ निकलता रहेगा, जय करता हुआ, क्योंकि यहाँ पे पहले ही शांति शांति के एक और राज्य शुरू करेगा, और दूसरा नंबर जो है वो ऊपर ही जा रहा है, बस ऊपर ही जा रहे। कैसे बोले तो धनुष दिया जाएगा। धनुष किसके हाथ में होते हैं आप जानते हो, जो जय होते हैं उसके हाथों में होते हैं। तीसरे नंबर में जो है वो उसे मुकुट दिया जाए। मुकुट यानी कि जो जय प्राप्त करते हैं, देखिए यहाँ पे नीचे जय करते हुआ जाएगा और जय करते रहेगा, जय करते हुए आगे बढ़ते रहेगा। तो देखिए उसका हाथों में मुकुट दिया जाता है, यानी कि वो मसीह विरोधी इस संसार में राज्य करने वाला है और राज्य करेगा इस संसार में, और उसका सवार धनुष लिए हुए होंगे, हम जानते हैं। तो इसीलिए हम आ, इसका मतलब को भी जानते हैं हम कि जब हम स्वर्ग में रहेंगे तब ये संसार में मसीह विरोधी होगा, और जब मसीह विरोधी इस संसार में होगा तो इस संसार में दो प्रकार के लोग रहेंगे और उस दो प्रकार के लोग के ऊपर किस प्रकार से मसीही विरोधी होगा वो हम जानते हैं, धनुष लिए हुए एक एक को जय प्राप्त करते जाएगा। सोच लीजिए वो मसीही विरोधी जो है वो जय प्राप्त करता हुआ रहेगा। तो आप उस समय प्रभु यीशु मसीह के साथ स्वर्ग में रहना चाहेंगे या फिर उस समय आप ये संसार में मसीही विरोधी का जो तकलीफ है उसे झेलते रहेंगे? आपके हाथों में है। इस प्रकार से आप आपके हाथों में चुनना चुनना आपके हाथों में है। इस पर इसीलिए आप चुनना चाह चुनना चाहोगे। प्रभु यीशु मसीह भी कहते हैं कि भले और बुरे सबके आगे रख चुके हैं। वो चाहते हैं कि आप भले को चुने, वो चाहते हैं कि आप उद्धार को चुने, और मैं भी चाहता हूं कि आप प्रभु यीशु मसीह के साथ स्वर्ग में रहे और सच्चाई पे चले। तो आज से हम फिर से अपने आप को प्रभु यीशु मसीह के आगे अर्पण करेंगे, समर्पण कर देंगे और अपने आप को पवित्रता से हम आगे बढ़ सकने के लिए आप सबसे विनती है और आप सबके लिए मेरा यही प्रार्थना है। तो आज हम यहीं पे सम, समाप्त करेंगे। जिस प्रकार से आपने सुना पहला मोहर किस प्रकार से होना है, किस प्रकार से खोलेगा और क्या क्या होगा, और आगे बढ़ते बढ़ते हम और भी बहुत से बात को जानेंगे और भी बहुत से बात को सीख पाएंगे और एक दूसरे को सिखा पाएंगे। तो आज मैं यहीं पे समाप्त करता हूँ। आप सब भले रहे और प्रभु की उपस्थिति में रहे हमेशा। परमेश्वर उसके वचन से हम सबको आशीष करें।